नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 8 सितंबर 2023। देख लेते हैं Indian Express के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे editorial और Idea page से। देखो, हमारे पास में जो इश्यूज हैं उनमें एक तो हम देखने वाले हैं कि हमारी एनर्जी सिक्योरिटी के लिए क्रिटिकल अर्थ मिनरल्स जैसे लिथियम, कोबाल्ट, निकल, इनकी माइनिंग को लेकर के हमें क्या करना चाहिए। जी ट्वेंटी एक अच्छा प्लेटफॉर्म है, वहाँ पर ग्लोबल एनर्जी सिक्योरिटी और क्लाइमेट चेंज को टैकल करते हुए ग्लोबल एनर्जी सप्लाई को कैसे इंश्योर कर सकते हैं, जिसमें इंडिया का क्या रोल होगा, इंडिया ने क्या किया है, उसके बारे में हम जानेंगे। एक आर्टिकल रहेगा फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी से रिलेटेड, क्योंकि अभी तक जितनी भी सरकारें आती हैं वो चुनावों के टाइम पर अपनी फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी को मिस करते हुए ऐसे ऐसे अनाउंसमेंट कर देती है, इस तरीके के काम कर देती है जो कि लंबे समय में फिर मुश्किलें पैदा करती है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से। एक हम देखेंगे इंडिया या फिर कहो इंडिया चाइना यूएस ट्राइंगल से रिलेटेड आर्टिकल है, वो समझेंगे। फिर एक आर्टिकल हमारा डिस्कशन का रहेगा इंडिया यूएस रिलेशंस को लेकर के। तो ऐसे हमारे पास में कई इश्यूज हैं, इनको देखते हैं one by one. First article है critical for green future. Article को लिखा है प्रहलाद जोशी जी ने। जी ट्वेंटी लीडर्स की समिट होती है, आई I mean mean, कल से स्टार्ट हो रही है, ठीक है। इसके इसमें देखो क्रिटिकल अर्थ मिनरल्स है ना, उनके बारे में भी बातचीत हुई है। और जी ट्वेंटी का आप देखो ये एक डॉक्यूमेंट रिलीज हुआ है, the G twenty energy transition ministers meeting जो गोवा में हुई, और इस मीटिंग में जो नोट आया उसका है, उसको कैसे टाइटल किया गया है, need to maintain reliable, responsible, sustainable supply chain of the critical minerals and materials. अब बात क्या है इसमें कि इस डॉक्यूमेंट में सबसे ज़्यादा फोकस किया गया है कि कैसे हम क्लीन एनर्जी की तरफ स्विच कर सकते हैं। क्लीन एनर्जी स्विच करने की बात आई तो क्रिटिकल मिनरल्स जैसे कि कोबाल्ट, लिथियम, सिलिकॉन, ग्रेफाइट और दूसरे रेयर अर्थ मिनरल्स हैं, इन पर बहुत ज़्यादा फोकस किया गया, क्योंकि जो सोलर मॉड्यूल्स हम बनाते हैं सोलर एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए या फिर सोलर फोटोवोल्टाइक सेल ये जो बनाने के लिए, इसके अलावा टरबाइन बनाने हैं, बैटरीज बनानी है, इनको बनाने में ये इस तरीके के मिनरल्स है ना, ये काम आते हैं, ठीक है, क्रिटिकल मिनरल्स। अब सवाल यह है कि इन मिनरल्स को लेकर के जब तक एक प्रॉपर एग्रीमेंट नहीं आता है, एक proper global supply chain settle नहीं होती है, तब तक हमारे जो कमिटमेंट्स हैं ना क्लाइमेट चेंज को लेकर के कि हम कैसे टैकल करेंगे, वो अचीव करना हमारे लिए वाकई में बहुत मुश्किल हो जाएगा। जैसे कि हमारा कमिटमेंट क्या है, कि 2030 तक जितना भी हमारा एनर्जी रिक्वायरमेंट है या एनर्जी प्रोडक्शन है उसमें 500 गीगावाट्स हम नॉन फॉसिल पावर से हमारी रिक्वायरमेंट पूरी करेंगे। इसका मतलब रिन्यूएबल एनर्जी या नॉन फॉसिल फ्यूल बेस्ड जो पावर सिस्टम है वो हमारा 500 गीगावाट तक हमें ले जाना है। इसके लिए क्रिटिकल मिनरल्स की ज़रूरत है। इसके अलावा हमारा कमिटमेंट है कि 2005 में जो ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन एमिशन था पर्टिकुलरली कार्बन डाइऑक्साइड का, उस एमिशन को हम 2030 तक 45% तक रिड्यूस कर देंगे। तो ये कमिटमेंट भी तभी पूरा होगा जब हम रिन्यूएबल एनर्जी या फिर इन क्रिटिकल अर्थ मिनरल्स की एक्सेसिबिलिटी खुद के लिए इंश्योर कर सके। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो ये एक बिल्डिंग ब्लॉक का काम कर रहे हैं कि नहीं मॉडर्न सिविलाइजेशन के लिए। यही मेन कंटेक्स्ट है कि क्यों हमें क्रिटिकल मिनरल्स के बारे में काम करना चाहिए। तो अभी तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से क्या एफर्ट्स हुए हैं उनकी बात करें तो सबसे पहले तो यहाँ पर एक स्टडी को कोट कर रहे हैं यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ माइंस और साथ में council of council on energy environment and water CEEW, इन्होंने मिलकर के एक सर्वे किया, एक स्टडी किया और स्टडी में यह आउटकम निकलता है कि जो ये क्रिटिकल मिनरल्स है ना, जिसमें लिथियम और रेयर अर्थ रेयर अर्थ जो एलिमेंट्स है वो एंड कोबाल्ट, इनकी प्रोडक्शन 2016 से 2022 के बीच में 240%, 134%, 67% तक राइज हुआ है। लिथियम प्रोडक्शन 240% राइज हुआ है। रेयर अर्थ एलिमेंट्स 134% तक ज़्यादा ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहे हैं। कोबाल्ट 67% ज़्यादा, क्योंकि इनका यूज़ किस लिए हो रहा है? अगेन वही जो हम रिन्यूएबल एनर्जी बेस्ड सिस्टम लाना चाह रहे हैं, नॉन फॉसिल फ्यूल बेस्ड हमारा पावर सिस्टम बनाना चाह रहे हैं, तो उसमें इन क्रिटिकल मिनरल्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अब देखा जाए ना तो जितना ग्लोबल रिजर्व है, that means जितना अर्थ के पास में इन मिनरल्स का रिजर्व है, जैसे कि कोबाल्ट, कॉपर, निकल, इनकी बात करें तो इनका लगभग 2% तक तो माइन हो चुका है। अभी भी 98% के लगभग माइनिंग होनी बाकी है। तो ऐसे में यहाँ हमें देखना होगा कि हम हमारी ज़रूरतें कैसे फुलफिल कर सकते हैं। ठीक है, 2% तक तो हो गया, पर हमारी ज़रूरतें अभी भी कंटिन्यू, अभी हमें बहुत कुछ करना बाकी है। पर प्रॉब्लम ये आती है कि क्या एक ग्लोबल सप्लाई चेन ऐसी है जिस पे आप रिलाई कर सको, क्योंकि आपको पता है जियोपॉलिटिकल फैक्टर्स की वजह से, नेचुरल डिजास्टर्स की वजह से, ट्रेड ट्रीटीज़ की वजह से ये कई बार ऐसा होता है कि हम विश्वास नहीं कर सकते कि हमें जो चाहिए वो चीज़ हमें मिलती रहेगी क्या आने वाले समय में। जैसे अगर क्रिटिकल एलिमेंट्स की बात करें, रेयर अर्थ एलिमेंट्स की बात करें, ये एलिमेंट्स ऐसे होते हैं, ऐसे मिनरल्स हैं जिनकी क्वांटिटी चाइनीज लैंडमास में अच्छी खासी है। अब चाइना वो अपना दबदबा वहाँ बना रहा है ना, तो इस वजह से कहीं ना कहीं हमें प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि चाइना के साथ में जियोपॉलिटिकल टेंशन है हमारी, और चाइना फिर हमें प्रेशराइज करने के लिए फिर इनकी सप्लाई को रोक सकता है। रोकेगा तो फिर बाद में हमारी प्रॉब्लम शुरू हो गई। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं हम किसी दूसरे कंट्री पे इन क्रिटिकल मिनरल्स के लिए रिलाई करेंगे ना, तो कहीं ना कहीं हमारी नेशनल सिक्योरिटी है ना वो कॉम्प्रोमाइज़ हो सकती है। सीधी बात है, एनर्जी की रिक्वायरमेंट के लिए आप चाइना जैसे देशों पर अगर डिपेंडेंट होते हो और कल को ना तुम्हें वो सप्लाई देने से मना कर दे तो प्रॉब्लम तो आएगी ना। तो ऐसे में हमें हमारी डोमेस्टिक वैल्यू चेन तैयार करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। इसी चीज़ को ध्यान रखते हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से आत्मनिर्भर भारत प्रोग्राम भी चलाया हुआ है। अब इसके लिए क्या किया गया है, सबसे इंपॉर्टेंट तो the mines and minerals act जो कि 1957 में आया था ना, उसको 2015, 2020, 2021 में और 2023 में अमेंड किया जा चुका है। अमेंडमेंट का मेन टारगेट क्या है कि ये जो क्रिटिकल एलिमेंट्स है, क्रिटिकल मिनरल्स हैं, ठीक है, non fossil fuel based power system develop करने के लिए, उनके लिए हमें हमारी रिक्वायरमेंट, हमारी डिपेंडेंसी को डाइवर्सिफाई करना होगा और उस डाइवर्सिफिकेशन के लिए हमें ऐसे कंड्यूसिव लॉज लाने होंगे। इसीलिए ये जो existing mines and minerals act है ना, इसको अमेंड किया जा चुका है। अब इसके लिए जो माइंस, मिनिस्ट्री ऑफ माइंस है ना, उन्होंने न्यू ऑक्शन सिस्टम भी लॉन्च किया 2015 से, है ना। इसमें क्या होता है कि जो माइनिंग लाइसेंस हैं वो दिए जा रहे हैं, माइनिंग डेवलपमेंट किया जा रहा है ट्रांसपेरेंट और टाइम बाउंड प्रोसेस में। इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी प्राइवेट सेक्टर की तरफ से अगर पार्टिसिपेशन देना चाहे माइनिंग को लेकर के कि हाँ जी इंडिया में हमारे पास में बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, रिसोर्स रिजर्व्स बहुत हैं, तो क्यों ना हम इंडिया में एक्सप्लोर करें, तो उन चीज़ों को लेकर के इंडियन गवर्नमेंट भी अपनी तरफ से एक सपोर्टिंग हैंड शो कर रही है। National minerals, national mineral exploration trust NMET ये काम कर रहा है कि कैसे आप क्रिटिकल मिनरल्स को इंडियन लैंडमास और इंडियन टेरिटोरियल एक्सटेंट में आप एक्सप्लोर कर सकते हो। इसके अलावा माइंस एंड मिनरल एक्ट की अगर बात करें, जो अमेंडमेंट बिल आया है, उसमें ये किया जा रहा है कि एक्सप्लोरेशन लाइसेंसेज हैं वो इशू किए जा रहे हैं कि मान लो कोई प्राइवेट एजेंसी है, वो अगर एक्सप्लोर करना चाहे किसी भी एरिया में सर्वे करके और वहाँ पर माइनिंग करना चाहे तो उसको फिर ज़्यादा से ज़्यादा अलाउ किया गया है, ठीक है, बस उनको लाइसेंस लेना पड़ेगा उनको। इसके अलावा क्या बताया गया है कि हमारी जो माइनिंग लिस्ट है, माइनिंग से रिलेटेड जो हमारा पूरा डेटा है, उसमें 12 एटम्स को हमें 12 मिनरल्स को हमने एटॉमिक मिनरल बोला हुआ है, और एटॉमिक मिनरल से रिलेटेड जब एक्सप्लोरेशन होता है ना तो वो मोर और लेस गवर्नमेंट ही करती है।
तो ऐसे में लिथियम एक ऐसा पार्ट, ऐसा मिनरल है जो कि क्रिटिकल मिनरल्स में कंसिडर होता है, बट वो एटॉमिक मिनरल में होने की वजह से कोई प्राइवेट सेक्टर एजेंसी उसको एक्सप्लोर नहीं कर सकती। तो क्या किया गया है अमेंडमेंट के बेसिस पे, उन 12 एटॉमिक मिनरल्स में से लिथियम को फ्री कर दिया गया है। इसका मतलब लिथियम की माइनिंग जो है वो अब इजीली हो सकती है। इसके अलावा कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का भी एक एग्जाम्पल सेटअप किया है गवर्नमेंट ने। वो कैसे कि 24 क्रिटिकल मिनरल्स इनकी एक्सप्लोरेशन इंडिया के अलग अलग स्टेट्स में होनी है, ठीक है। तो अब सीधी बात है, ज़मीन तो स्टेट गवर्नमेंट की है ना, जिस एरिया में एक्सप्लोरेशन होगा। तो ऐसे में गवर्नमेंट ने क्या प्लान किया है कि जिस भी स्टेट की ज़मीन से इन 24 क्रिटिकल मिनरल्स में से कोई भी मिनरल का एक्सप्लोरेशन हो रहा है और उससे जो कुछ भी मुनाफा गवर्नमेंट कमाएगी उस मुनाफे को वहाँ की स्टेट गवर्नमेंट के साथ शेयर करेगी। तो ये अपने आप में कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का बेस्ट एक तरीका है कि जिस तरीके से स्टेट गवर्नमेंट्स को भी कहीं ना कहीं एक सपोर्ट मिलेगा फाइनेंशियल मैनर में, ठीक है, उनका भी फिस्कल स्पेस थोड़ा एक्सपेंड होगा और वो भी कुछ और डेवलपमेंटल एक्टिविटीज एडिशनली कर पाएंगे। फिर बात आती है इंटरनेशनल कोलैबोरेशन की। देखो, मल्टीलेटरल या बायलैटरल एंगेजमेंट्स में हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि कैसे भी करके ये क्रिटिकल मिनरल्स की जो वैल्यू चेन है, ग्लोबल सप्लाई चेन है, इसमें हमारा एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो, जिसमें हमारे पास कुछ हो तो उसको तो हम सप्लाई कर सकें, और जो हमारे पास नहीं है पर हमें ज़रूरत है तो वो हमें बिना किसी प्रॉब्लम के मिल जाए। इसके लिए देखो, वेस्टर्न कंट्रीज, अमेरिका की लीडरशिप में एमएसपी, एमएसपी ग्रुप, बहुत बार मैं बात कर चुका हूँ इस बारे, इसमें, इस पर्टिकुलर ग्रुप की, mineral security partnership MSP group. India की जैसे इसमें एंट्री होगी तो इस चीज़ को इंश्योर करने में हमें प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये ग्रुप है ना, इन क्रिटिकल मिनरल्स की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए बनाया गया है कि कैसे चाइना पे डिपेंडेंस मिनिमाइज की जाए। डी रिस्किंग वाला सेगमेंट आता ना कि हम चाइनीज इकोनॉमी के साथ डी रिस्क करना चाह रहे हैं, डीकपलिंग फिर बाद की बात है, अभी फिलहाल तो डी रिस्क करना चाह रहे हैं क्योंकि चाइना बहुत ज़्यादा एक तरीके से अपनी सप्लाई चेन का बेनिफिट उठाता है, प्रेशराइज करता है। इसके अलावा Australia India economic cooperation and trade agreement, इसमें आप देखो कि इंडिया जो है वो ऑस्ट्रेलियन इंस्टीट्यूशंस के साथ मिलकर के, एजेंसीज के साथ मिल मिलकर के ये क्रिटिकल मिनरल्स की सप्लाई इंश्योर करने की बात कर रहा है इंडिया के लिए। इसके अलावा काबिल खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड, ये इंडिया की एक तरीके की जॉइंट कोलैबोरेशन बेस्ड इंस्टीट्यूशन है जो कि South American countries for example Chile और अर्जेंटीना, यहाँ पर इन क्रिटिकल मिनरल्स की एक्विजिशन के लिए एफर्टफुल है, काम कर रही है कि कैसे यहाँ पर माइनिंग की जाए, क्योंकि वहाँ पर लिथियम के बहुत बड़े भंडार हैं, ठीक है, जो कि बैटरी प्रोडक्शन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो कहने का मतलब ये है कि मल्टीलेटरल और बायलैटरल सेगमेंट्स में इंडिया अपनी तरफ से वो भी इंटरनेशनल लेवल पे भी एफर्ट्स लगा रहा है। अब देखो, बात ऐसी है कि हाई लेवल प्रिंसिपल्स की बात हुई, जी ट्वेंटी में डिस्कशन चल रहा है, तो क्यों ना इन चीज़ों को हम खुद भी लर्न करें और बाकी जो लाइक माइंडेड कंट्रीज़ हैं उनके साथ में शेयर करते हुए आगे बढ़ें, जिससे कि एक resilient responsible global supply chain ensure हो सके। नहीं तो फिर क्या होता है, ब्लैकमेलिंग का काम होना शुरू हो जाता है कि किसी कंट्री के पास में ज़्यादा स्ट्रेंथ है तो वो फिर अपनी सप्लाई को रोकना, ब्लैकमेल करना, चाइना के ऊपर है इनडायरेक्ट लिंक, सीधी बात है। तो ये है तरीका। तो इंडिया जो है एक लीडर, लीडरशिप का रोल जो प्ले कर रहा है जी ट्वेंटी में, उसमें ये भी एक एजेंडा हाईलाइट हुआ है। अगला आर्टिकल है how to curb irresponsibility. Article को लिखा है प्रतीक दत्ता, राधिका पांडे, इला पटनायक और अजय शाह जी ने। इनका ये रिसर्च पेपर है। वैसे इस रिसर्च पेपर में इन्होंने कंक्लूडिंग रिमार्क जो है वो इतना कोई हैवी नहीं लिखा है, पर फिर भी हम समझते हैं क्या है पूरा मुद्दा। देखो, ये एक कॉमन बात आती है जब भी हम इकोनॉमी या इकोनॉमिक्स में स्टडी करते हैं कि आज का जो घाटा है वो आने वाले समय के लिए टैक्सेशन में कन्वर्ट हो जाएगा। कैसे? सीधी बात है, मैंने आपको कल भी बताया था कि क्या होता है फिस्कल डेफिसिट। गवर्नमेंट की जो रिसिप्ट्स हैं उनसे, रिसिप्ट से अगर एक्सपेंडिचर ज़्यादा हो जाता है तो गवर्नमेंट घाटे में जान-, जाने लग जाती है। सीधी बात है, गवर्नमेंट अगर घाटे में जाएगी तो क्या करेगी गवर्नमेंट? उधार लेगी, बोरो करेगी। और आज अगर आप उधार लेते हो तो उसको आप रिटर्न भी करोगे आने वाले समय में। रिटर्न कैसे करोगे? गवर्नमेंट को फिर उसके लिए टैक्स लगाना पड़ेगा लोगों पर। गवर्नमेंट के पास में तो टैक्स के बेसिस पे ही आएगा ना पैसा। तो वो एक तरीके से आज अगर आप फिस्कल डेफिसिट का सामना कर रहे हो तो आने वाले समय में आप उसी को रिटर्न करने के लिए, उसी बोरो की हुई मनी को रिटर्न करने के लिए सरकार क्या करती है, टैक्स लगाती है अपने सिटीजन्स पे। तो कुल मिला के बात क्या आ गई कि आज का जो डेफिसिट है वो आने वाले समय का टैक्सेशन होता है। अब ये बात क्यों कही जा रही है? ये देखो, जितनी भी रूलिंग पार्टीज है ना, चाहे वो नेशनल लेवल पे हो चाहे डिफरेंट स्टेट लेवल पे हो, ठीक है, वो क्या करती हैं, इलेक्शंस को जीतने के लिए अलग-अलग चुनावी अपने, अ, वो कर देती है, क्या नाम है, अनाउंसमेंट कर देती है, फिर उनको इम्प्लीमेंट करने में लगी रहती है। और ज़्यादातर तो तब जब चुनाव पास में आने वाले होते हैं तब बहुत पैसा मार्केट में खर्च करती है गवर्नमेंट। तो आप देखोगे ना तो इस तरीके से एक एडवर्स इकोनॉमिक इम्पैक्ट बनता है, क्योंकि सीधी बात है अगर फिस्कल डेफिसिट बढ़ता चला जाएगा ना तो गवर्नमेंट जहां पर चाहती है वहां पर पैसा खर्च नहीं कर पाती। तो क्यों ना इस फिस्कल डेफिसिट को रेगुलेट किया जाए। पर आपको एक मजे की बात बताता हूँ, एक अलग पहलू। आप एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना कि ये जो सरकारें जब मार्केट में पैसा फेंकती है ना, तभी ये मान के चलो हमारी देश की इकोनॉमी कभी डूबती नहीं है।
है ना। ये एक अलग तरीके का राज है, ये आपको समझ में आ चुका होगा अब तक, इतनी आपने इकोनॉमी के हमने डिस्कशन सुन ली है। नो डाउट एक डिसिप्लिन होना चाहिए, डेफिसिट ज़्यादा नहीं होना चाहिए, पर आप ये मान के चलना कि अगर ये डेफिसिट वाला रिस्क ना उठाया जाएगा ना, तो मानो कि मार्केट में इतना लिक्विडिटी घूमेगी ही नहीं, और लिक्विडिटी नहीं घूमेगी तो फिर कहाँ पाँच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनना बहुत मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो अभी जो इकोनॉमी सस्टेन करती है ना, उसमें कहीं ना कहीं ये रोल है। हो सकता है मैं टेक्निकली इनकरेक्ट हूँ, बट ये पॉइंट रहता है। आप देखा करो हमारे यहाँ पर शादियों में कितने पैसे खर्च करते हैं लोग, क्यों करते हैं? वो इसलिए करते हैं कि हाँ भाई मुझे मेरी रेपुटेशन बनानी है, ठीक है, या फिर समाज में कुछ तो करूँ जो अच्छा करूँ, ठीक है, कोई मेरे ऊपर उंगली ना उठाए। कई कारण होते हैं, आपको भी पता है। तो वहीं पर आप नज़र डालोगे तो ये लॉजिक यहाँ पर आ जाता है कि time to time different elections होते रहते हैं। खैर मुद्दे की बात यह है कि आज का जो फिस्कल डेफिसिट है वो आने वाले समय के लिए बर्डन वाली सिचुएशन है, तो क्यों ना हम फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी लॉज की बात करें। इसका मतलब ये हुआ कि सरकार के ऊपर एक प्रेशर हो कि भाई आप मनमाने तौर पर मन में आए जैसे आप कोई भी फंड्स को यूज़ नहीं करोगे, ठीक है। तो इस चीज़ की एग्जाम्पल्स की बात करें तो जर्मनी के कॉन्स्टिट्यूशन में डेट ब्रेक नाम से एक प्रोविज़न ऑलरेडी है, जिसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि जर्मनी की जितनी जीडीपी होती है ना, उस जीडीपी का 0.35% से ज़्यादा, 0.35% से ज़्यादा जर्मनी की गवर्नमेंट बोरो नहीं कर सकती। कहने का मतलब यह है कि जर्मनी की गवर्नमेंट की जितनी रिसिप्ट्स हैं उनसे अगर वो खर्चा बढ़ा रही है, रिसिप्ट से भी ज़्यादा अगर खर्चा करना चाहे तो वो ज़्यादा से ज़्यादा कितना जा सकता है, जीडीपी का 0.35%, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा। इसी तरीके से यूएसए में भी क्या है, स्टैट्यूटरी डेट सीलिंग लगा रखी है। आपने ध्यान हो तो हमने बहुत दिनों पहले एक पॉइंट डिस्कस किया था कि यूएसए की गवर्नमेंट के ऊपर एक प्रेशर है अभी जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर कि अभी जितना उनको अलाउ किया हुआ है ना कि जीडीपी के कंपैरिजन में आप इतना फंड खर्च कर सकते हो या इतना फिस्कल डेफिसिट आपके लिए सही है, इससे ज़्यादा आप नहीं जा सकते, वो लिमिट ब्रीच होने की परिस्थिति आ गई। तो ऐसे में यूएसए की कांग्रेस में फिर जो अभी तो डेमोक्रेट्स हैं, ये जो बाइडन है डेमोक्रेट है, और वहीं पर रिपब्लिकन पार्टी है उसकी पकड़ है उधर, ठीक है, कांग्रेस में। तो ऐसे में दोनों पार्टीज के बीच में कंसेंसस आई, तब जाकर के यूएसए का सिस्टम आगे चलता रहता है। ऐसे कई बार मुद्दा आता है कि यूएसए की फेडरल गवर्नमेंट जो है ना, वो अपने खर्चे को एकदम से रोक देती है कि हाँ भाई हम अब खर्चा नहीं करेंगे, क्योंकि फिर वो लीगल ऑब्लिगेशन है कि आप ज़्यादा कर्जा नहीं ले सकते। बोला ऐसा ही कुछ हमें भी करना चाहिए। हमारे यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस की बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 292 ये कहता है कि जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया जो है उसका जितना, उसकी जितनी अमाउंट है ना, उसी के बिहाफ पर गवर्नमेंट सिक्योरिटी इशू करती है, बॉन्ड इशू करती है और उसके बदले में मार्केट से पैसा उधार लेती है। ठीक है, इसका मतलब कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया जितना स्ट्रांग होगा उतना ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उधार लेने के काबिल बनती है। कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया सीधी सी बात है, रेवेन्यू रिसिप्ट और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर इन्हीं से डील करने वाला फंड हो गया। तो पॉइंट यह है कि कितना परसेंट आप कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया का कितना परसेंट आप उधार ले सकते हो। तो देखो parliament time to time limit impose करती रहती है कि आप इतना परसेंट कर सकते हो, इतना नहीं कर सकते। तो आर्टिकल 292 जो कहता है ये आप जरूर ध्यान रख लेना, ये प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को या यूनियन गवर्नमेंट को बोरो करने के लिए कितना अलाउ किया हुआ है। तो आर्टिकल 292 के हिसाब से देखें तो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के एक पर्टिकुलर परसेंटेज तक आप सिक्योरिटी इशू कर सकते हो, बॉन्ड इशू कर सकते हो, जिससे मार्केट में जैसे ही वो सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट रिलीज करोगे लोग वो डॉक्यूमेंट खरीद करके आपको पैसा दे देंगे और उस पैसे को आप यूज़ करो और फिर समय आए तब वो डॉक्यूमेंट आप वापस ले लो, लोगों का पैसा उनको रिटर्न कर दो, इससे लोगों को बेनिफिट भी मिलता है। ठीक है, इस तरीके से सिक्योरिटी ट्रांजेक्शन हो गया। इसमें बेनिफिट तो ऐसे कि मतलब ब्याज भी हो सकता है या फेस वैल्यू के हिसाब से उनको बेनिफिट मिल जाता है कि गवर्नमेंट ने जो सिक्योरिटीज दी मार्केट में, हो सकता है सौ रुपए का एक बॉन्ड रिलीज किया है ना, गवर्नमेंट सिक्योरिटी रिलीज की, तो उस पर गवर्नमेंट लिख तो देगी सौ रुपए, बट एक्चुअल में वो उधार जो लेगी पैसा वो मान लो नब्बे रुपए ले लिए या अट्ठानवे रुपए ले लिए, नाइन्टी एट रुपीज़ ले लिए, तो जो इन्वेस्टर है उसको दो रुपए का फायदा हो गया। इस तरीके का ट्रांजेक्शन चलता उधर। अब देखो यहां पर पार्लियामेंट में जो कुछ भी होता है, है ना, इस तरीके से फिस्कल डेफिसिट को कंट्रोल करने के लिए नो डाउट जर्मनी और यूएसए के लिए हिसाब से हमारे यहाँ पर भी लॉ लाए गए हैं जिनको हम बोलते हैं फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी लॉ, एफआरएल। ओके, इसी दिशा में ई ए एस शर्मा इनकी चेयरमैनशिप में कमेटी कॉन्स्टिट्यूट हुई और उनकी recommendation basis fiscal responsibility and budget management act लाया गया 2003 में। फिर उसके बाद में विजय केलकर की लीडरशिप में एक टास्क फोर्स कॉन्स्टिट्यूट हुई कि कैसे इंप्लीमेंट किया जाए इस एफआरबीएम एक्ट को। टारगेट क्या था? अगेन वही फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी और बजट मैनेजमेंट, कि सरकार जो है वो बिना सोचे समझे फिस्कल स्पेस को खत्म ना करे, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स की जाए। तो ये एक्ट लाया गया, बट प्रॉब्लम क्या है कि जिस इंटेंशन के साथ ये एक्ट लाया गया था ना, वो इंटेंशन फुलफिल ही नहीं हो पाती। क्यों नहीं हो पाती है, उसका जवाब देखते हैं हम।
राइटर्स बोल रहे हैं कि हमारे पास में बहुत सारे एविडेंसेस हैं कि जब ये F R B M act जो है वो 2003 में आया, 2004 से इम्प्लीमेंट होना शुरू हुआ और आज 19 साल बीत चुके हैं, बोला इतने डेविएशन आ गए हैं, कभी टारगेट अचीव नहीं हुए। F R B M review committee 2017 में आई, प्रोबेबली एन के सिंह की चेयरमैनशिप में थी F R B M review committee. तो आप देखोगे कि उस टाइम पर अमेंडमेंट लाया जाता है new debt management and fiscal responsibility bill. उसमें ये था कि जो F R B M act में जो टारगेट्स लिए गए थे वो अचीव नहीं हो रहे थे क्योंकि कई इश्यूज आ गए थे, तो बोले कुछ सेटलमेंट कर लिया जाए कि हाँ जी आने वाले समय में इतना हम अचीव कर लेंगे फिस्कल डेफिसिट और ये सारा। एक बार आप F R B M act के बारे में ज़रूर पढ़ोगे, ठीक है। इससे क्या आपको आइडिया लगेगा कि क्या रूल रेगुलेशंस हमारे यहाँ पर फिस्कल मैनेजमेंट के लिए लाए गए लाए गए हैं। अब होता क्या है कि यहाँ पर ये जो F R B M implementation की हम बात कर रहे हैं कि जो गवर्नमेंट पे लिमिटेशन है कि आप इतना फिस्कल डेफिसिट ले सकते हो या फिर इतना उधार ले सकते हो, इससे ज़्यादा नहीं ले सकते, तो वो रेगुलेशन जो है ना वो F R B M act के बेसिस पे होता है। और F R B M act को आर्टिकल 110 के अंडर में मनी बिल के तौर पे देखा जाता है, मनी बिल या फाइनेंस बिल के तौर पे देखा जाता है। अब मनी बिल की जब बात आ जाती है ना तो आपके यहाँ पर कान खड़े हो जाने चाहिए। मनी बिल का मतलब लोकसभा जो है वो राज्यसभा से ज़्यादा सुपीरियर होती है। राज्यसभा के पास तो इतना ही होता है मनी बिल के मुद्दे में कि वो 14 डेज का टाइम है, उन 14 डेज में राज्यसभा यस नो अप्रूव डिसअप्रूव कुछ भी करे या कुछ रिकमेंडेशन दे दे, तो अगर 14 दिन में कुछ रिकमेंडेशन दी और वो रिकमेंडेशन लोकसभा में चली गई, अब लोकसभा चाहे तो उन रिकमेंडेशन को एक्सेप्ट करे चाहे तो रिजेक्ट करे, फाइनल जो डिसीजन होगा वो लोकसभा का ही होगा। कहने का मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जब हम फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी लॉ की बात कर रहे हैं, इंडियन कॉन्टेक्स्ट में F R B M act की बात कर रहे हैं, तो इसको अमेंड किया जा चुका है कई बार, है ना, 2003 से लेकर के अभी तक कई बार इसको अमेंड किया जा चुका है क्योंकि गवर्नमेंट इसके टारगेट्स को अचीव ही नहीं कर पाती है। अमेंडमेंट कैसे हो पाता है? सीधी बात है कि लोकसभा में किसके पास में मेजोरिटी रहती है आपको भी पता है, ruling party, ruling party that means union government. तो यूनियन गवर्नमेंट के ऊपर लगाम लगाने की यहां पर जिम्मेदारी बनती है लोकसभा की, मनी बिल के अकॉर्डिंग अगर देखें, क्योंकि ये जो बिल्स हैं एफ आर बी एम या फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी लॉज की हम बात कर रहे हैं, इनको मनी बिल के तौर पे इंट्रोड्यूस किया जाता है पार्लियामेंट में। मनी बिल की तरह इंट्रोड्यूस हुआ तो लोकसभा, लोकसभा में तो यूनियन गवर्नमेंट, और यूनियन गवर्नमेंट का मतलब, कहने का मतलब यूनियन गवर्नमेंट तब जब लोकसभा में मेजोरिटी, आपको बिल को चेंज करना है तो मेजोरिटी चाहिए, मेजोरिटी गवर्नमेंट की खुद की है, तो गवर्नमेंट क्या अपने अपने पैरों में बेड़ियां डालेगी? बिल्कुल भी नहीं। तो ये सिनेरियो जो है ना कहीं ना कहीं क्या शो करता है, कि इन, जिस इंटेंट के साथ में एफआरबीएम एक्ट को लाया गया था वो इंटेंट इंप्लीमेंट ही नहीं होता, उस इंटेंट के साथ इंप्लीमेंटेशन ही नहीं हो रही है, रिजल्ट्स भी आपको फेवरेबल नहीं मिल रहे हैं। और इसके पीछे सबसे बड़ा कारण क्या बताया कि भाई जो काम यहाँ पर बाइंडिंग नेचर में होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर राज्यसभा की इतनी पावर नहीं है, राज्यसभा की पावर होती तो कुछ बात ही अलग होती, पर यहाँ पर मनी बिल के हिसाब से ये बिल इंट्रोड्यूस होते हैं, अमेंड कर लिए जाते हैं, टारगेट्स मिस हो जाते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसी परिस्थितियों में गवर्नमेंट की लगाम लगानी बहुत मुश्किल हो जाती है। 2008, 2004, 2008, 2012, 2015, 2018, इतनी बार एफआरबीएम एक्ट को अमेंड किया गया है, चेंज किया गया है, टारगेट्स अचीव नहीं हो पाए हैं, जबकि टारगेट 2003 में फिक्स किए गए थे। अब वो बात अलग है कि बीच-बीच में ग्लोबल क्राइसिस भी आते रहते हैं। 2003 में एक्ट आया और 2008 में सब प्राइम क्राइसिस आ गया, उसकी वजह से मंदी में चली गई थी दुनिया, तो टारगेट डेफर कर दिए। फिर उसके बाद में देखें तो डिमोनेटाइजेशन और ये कई ऐसे इंसिडेंट हुए, जीएसटी इंप्लीमेंट हुआ तो डेफर कर दिया, फिर कोविड आ गया फिर डेफर कर दिया। आज तक एफआरबीएम के टारगेट्स है वो अचीव ही नहीं हुए हैं, और हुए भी हैं तो पार्शियली हुए हैं। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि ये सारा जो मुद्दा है वो एक्सक्लूसिवली लोकसभा के हाथ में है। अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि अगर लोकसभा के हाथ में तो लोकसभा में फिर इस तरीके के बिल को पास क्यों होने दिया जाता है? वहां पर भी तो लोगों के पास में अपनी बोलने की क्षमता है, freedom of speech and expression और प्रिविलेजेस है, पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस, तो वहां क्यों नहीं करते? देखो, एक तो पहली चीज आपको ये पता होनी चाहिए, मनी बिल जब भी गवर्नमेंट लेकर के आती है वो हमेशा पास होते हैं। अगर मनी बिल फेल हो गया ना लोकसभा में, इसका मतलब गवर्नमेंट के पास मेजॉरिटी नहीं है और गवर्नमेंट को उसी टाइम इमीडिएटली रिजाइन करना पड़ेगा। इसका मतलब मनी बिल जनरली पास ही होते हैं, आप ये मान के चलो, क्योंकि मनी बिल लाएगा कौन? गवर्नमेंट ला सकती है, कोई और ला नहीं सकता, है ना। प्राइवेट मेंबर बिल तो है नहीं, मनी बिल गवर्नमेंट का होता है, क्योंकि मनी बिल किससे रिलेटेड है? कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, जो फंड्स है गवर्नमेंट के पास में, वो जो कि लोगों के टैक्स से इकट्ठा हो रखे हैं। तो कहने का मतलब लोकसभा में ये चीजें डिसाइड होती हैं। हाँ, एक ऑप्शन है कि जो डिसेंटिंग मेंबर्स हैं, जो नाराज हैं, मान लो गवर्नमेंट के खिलाफ डिसीजन देना चाहते हैं, उनके साथ में ये प्रॉब्लम है कि उनकी पार्टीज है ना, वो विप इशू कर देती है कि हम जो बोल रहे हैं ना, अला कमान ने जो बोल दिया उसी के हिसाब से आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आपने उस लिमिट को क्रॉस कर दिया तो भाई आप डिफेक्टेड कंसिडर किए जाओगे, आपको पार्टी से बाहर निकाल दिया जाएगा। तो ऐसे में कोई एमपी हिम्मत ही नहीं करता है अपनी पार्टी लीडरशिप के अगेंस्ट में जाके वोट देने की।
फिर बात आती है कोalition गवर्नमेंट्स की, तो देखो सरकार बचाने के चक्कर में कोalition मेंबर्स है ना, वो भी यस में यस बोल देते हैं, वो भी कभी अगेंस्ट में नहीं जाते। अब तो चलो क्लियर कट मेजोरिटी है पिछले दो इलेक्शंस में, 2014 एंड 2019 इलेक्शंस से, बट जब कोalition गवर्नमेंट्स थी ना तब भी इसी तरीके से प्रॉब्लम होती थी। कहने का मतलब फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी सेटल करना अभी तक तो देखो पॉसिबल हो नहीं पाया है। कोई कहे कि कानून बना दो जी, कानून से इंडिया में तो नहीं हो पा रहा है। इसकी मेन जड़ क्या है? मेन जड़ है आप इसको मनी बिल के तौर पे इंट्रोड्यूस कर देते हो और लोकसभा इसमें सुपीरियर बन जाती है। और लोकसभा में सुपीरियर कौन? जिसके पास मेजोरिटी है। मेजोरिटी किसके पास होती है? जो यूनियन गवर्नमेंट बना के बैठा है। कहने का मतलब गवर्नमेंट ही अपनी लगाम डिसाइड करेगी, गवर्नमेंट ही अपनी फ्रीडम डिसाइड करेगी। तो यहां पर कोई अकाउंटेबिलिटी फिक्स कर सकता है, आई मीन रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करता है, कर सकता है पैसे के मामले में? आंसर है नो। तो यहां पर राइटर्स बोल रहे हैं the mother of all escape clause, कि एफआरबीएम एक्ट को प्रॉपर इंप्लीमेंट करने से अगर बचाने का कोई तरीका है तो कॉन्स्टिट्यूशन में खुद में प्रोविजन है आर्टिकल 110, इसकी वजह से बोला वो प्रॉपर इंप्लीमेंट ही नहीं हो पाता। यहां पर जरूरत है फिस्कल इंस्टीट्यूशंस की। हमें लॉ बनाने से काम नहीं चलने वाला, लॉ तो हमने बना लिए, लॉ तो चेंज होते रहते हैं। प्रॉपर फिस्कल इंस्टीट्यूशंस स्टैब्लिश होने चाहिए, वो अगर कुछ कर सके तो ये काम हो सकता है कि जहां पर गवर्नमेंट जो है वो चुनाव को ध्यान रखते हुए अपने कई ऐसे अनाउंसमेंट्स कर देती है जो कि आने वाली जनरेशन्स पे बर्डन का काम करती है। वही पहली बात, आज का डेफिसिट आने वाला टैक्सेशन है। नेक्स्ट आर्टिकल है the G two A two anxiety. G two China US grouping, okay, A two Asia, Asian for Asia, China India relations, ये है मेन मुद्दा। एंजाइटी क्यों? भाई सीधी बात है, दोनों में कॉमन कौन? चाइना, एक तरफ है यूएसए, एक तरफ है इंडिया। दोनों अभी ओपनली देखा जाए तो चाइना के साथ दुश्मनी में है, दोनों अभी दोस्ती भी निभा रहे हैं यूएस और इंडिया। बट बट है यहां पर, बट क्यों कि दोनों में कॉमन है चाइना। यूएसए भी चाइना के साथ में अपने डिप्लोमेटिक रिलेशन खत्म नहीं कर रहा है और इंडिया भी अपने डिप्लोमेटिक रिलेशन खत्म नहीं कर रहा है। या फिर हम कहें कि दोनों कहने को तो ये कह रहे हैं कि चाइना बहुत बुरा देश है, बट यूएसए जी टू का नाम लेकर के वर्ल्ड की टॉप टू इकोनॉमीज का नाम लेकर के आगे बढ़ना चाहता है, एंगेजमेंट चलती है, और वहीं पर एशियन सेंचुरी का नाम लेकर के इंडिया और चाइना के बीच में बातचीत होती रहती है। एक बॉर्डर डिस्प्यूट का ही तो मुद्दा है। तो बोले दोनों की रिलेशनशिप में जो ऑब्जर्वर्स हैं, एक्सपर्ट्स हैं, वो कहते हैं कि बोले दोनों के बीच में जी टू और ए टू का जो मुद्दा है चाइना को लेकर के एक गैप क्रिएट करता है इंडिया यूएस रिलेशंस में। तो ये मेन थीम है इस आर्टिकल की, आपको समझ में आ गई होगी। तो यही चीज यहां पे बताई जा रही है कि G two that means Sino US rapprochement, U A two Sino India deal.
ठीक है, दोनों में चाइना है कॉमन, दोनों चाइना से दुश्मनी लेकर के चल रहे हैं, बट दोनों बातचीत भी कर रहे हैं, जिसमें यूएसए के कैबिनेट मेंबर्स आते हैं चाइना की ट्रिप पे, तो इंडिया वाले देखते हैं देखो यूएसए ऐसे तो गालियां देता है, चाइना के साथ दोस्ती करके रखता है। वहीं पर ब्रिक्स में और जी ट्वेंटी समिट की बात करें तो इससे रिलेटेड हमारी जो कॉन्वर्सेशन है चाइना के साथ, चाइना के साथ कंटिन्यू चल रही है, तो उसको लेकर के यूएसए वाले देखते हैं कि यार देखो ऐसे तो इंडिया बोलता है चाइना हमारा दुश्मन है, दुश्मन है, देखो बातें करते हैं। तो एक तरीके का दोनों के बीच में एक डाउट या फिर कहो कि कहीं ना कहीं एक ऐसा क्वेश्चन है, ठीक है, इंटेरोगेटिव पॉइंट है कि यार क्या इंडिया पे हम ब्लाइंडली फेथ कर सकते हैं, ये तो सोचता है यूएसए के लोग, क्या हम यूएसए पे रिलाई कर सकते हैं, ये सोचते हैं इंडियंस, क्योंकि पास्ट भी तो कुछ ऐसा ही रहा है ना। पास्ट का कैसे है, देखो सीधी बात है, अगर कोल्ड वॉर पीरियड की हम बात करें, इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देख लेते हैं एक बार, है ना, कोल्ड वॉर पीरियड की हम बात करें तो क्या चाइना को बैलेंस करने के लिए इंडिया और यूएस के रिलेशन कभी कोऑपरेटिव रहे, या फिर हम ये कहें कि इंडिया और चाइना के रिश्ते बिगड़े तब, तब यूएसए ने क्या इंडिया का साथ दिया? तो वहां की अगर हिस्ट्री की बात करें तो वहां पर डाउट है भाई। सीधी बात है, इंडिया चाइना रिलेशन बिगड़े हुए थे, ठीक है, कोल्ड वॉर पीरियड के टाइम पे। उस टाइम पर यूएसए ने इतना ज़्यादा हमारा साथ नहीं दिया क्योंकि हमारा यूएसएसआर के साथ रिश्ता ठीक चल रहा था और यूएसएसआर और उसके यूएसए के रिश्ते बिगड़े हुए थे। और इसी के चलते जब नाइनटीन सिक्सटीज़ में, नाइनटीन सिक्सटीज़ में यूएसएसआर और चाइना के रिश्ते बिगड़े, तब उसका फायदा यूएसए ने उठाया, चाइना के साथ दोस्ती बनाई, और चाइना ने फिर अपनी खुद की एंगेजमेंट बनाई ली थी यूएसए के साथ में, फिर ओपन डोर पॉलिसी एंगेजमेंट वो चल ही रहा था, और उसी के आधार पर आज तक चाइना आगे प्रोग्रेस कर भी पाया है। ठीक है, तो पॉइंट क्या आ रहा है यहाँ पर कि कहीं ना कहीं यूएस चाइना रिलेशंस हैं वो कभी भी इंडिया के लिए फेवरेबल नहीं रहे कोल्ड वॉर पीरियड में। ठीक है, दूसरी अगर बात करें तो जब नाइनटीन फिफ्टीज़ में इंडिया चाइना रिलेशन अच्छे चल रहे थे ना, उस चीज को लेकर के वॉशिंगटन खुश नहीं रहता था। आपको पता है शुरुआत में हिंदी चीनी भाई भाई वाला जो माहौल बना था, ठीक है, तो उसको लेकर के यूएसए खुश नहीं था। तो कोल्ड वॉर पीरियड तो देखो मोर और लेस ऐसा गया जिसमें यूएस और इंडिया दोनों आमने सामने के धड़ों में थे, चाहे डायरेक्टली चाहे इनडायरेक्टली किसी भी तरीके से बात करो। फिर थोड़ा बात करते हैं अभी रिसेंट डेवलपमेंट्स की। जब चाइना ने साउथ चाइना सी में अपनी एग्रेशन दिखानी शुरू की थी, ये तो क्या है कि चाइना ने अब सीधा यूएसए से दो दो हाथ करने की बात कर दी, तब यूएसए थोड़ा कंसर्न्ड है। जबकि साउथ चाइना सी में चाइना ने कब से दादागिरी लगानी शुरू कर रखी है, कम से कम 20 साल का टाइम हो चुका है, या पहले से भी बोल रहा है कि भाई साउथ चाइना सी तो हमारी क्या एंशिएंट लेक है। तो बोला उस टाइम पर वॉशिंगटन ने क्यों अटेंशन पे नहीं की?
है ना। और आज क्वाड जब आ रहा है, क्वाड की मेंबरशिप की बात आती है तो इंडिया ने 2007 से लेकर के 2017 तक क्वाड को बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं किया। पर 2017 में जब डोकलाम इंसिडेंट हो गया और उसके बाद में फिर ये इश्यूज आगे बढ़ते गए, टेंशन्स क्रिएट होती गई, तब इंडिया ने डिसाइड किया कि बोला हम तो क्वाड ज्वाइन कर रहे हैं। तो इसमें इंडिया पे डाउट आते हैं कि भाई आप एक चीज़ बताओ कि जब क्वाड का आइडिया 2007 में आ गया तो इंडिया इतना हेजिटेट क्यों कर रहा है। कहने का मतलब डाउट्स के बहुत सारे सवाल हैं, है ना, एंजाइटी इसीलिए बोला है, ओके। बट आज की परिस्थितियां क्या शो करती हैं कि क्या इंडिया चाइना, क्या यूएस चाइना रिलेशंस आने वाले समय में जल्दी से सुधरने वाले हैं? तो आंसर है नो। ये एक तरीके का स्ट्रक्चरल डिफरेंस है जिसको करेक्ट होने में बहुत समय लगेगा, ठीक है। वॉशिंगटन और दिल्ली दोनों चाइना को प्राइमरी राइवल के तौर पे देख रहे हैं, ठीक है। अब यहां पर एक एंगल आता है, एक और क्या एंगल आता है आज की परिस्थितियों में, इंडिया का एक और पड़ोसी दुश्मन है, दैट इज पाकिस्तान। पाकिस्तान को किसका सपोर्ट है? चाइना का। चलिए, यूएसए डायरेक्टली थ्रेट के तौर पे वेस्टर्न कंट्रीज यूएसए के साथ मिलकर रशिया को थ्रेट के तौर पे देख रहे हैं, किसका सपोर्ट है? चाइना का। तो कहने का मतलब वॉशिंगटन की चाइना से टेंशन है, वॉश-, इंडिया की चाइना से टेंशन है, वॉशिंगटन की रशिया से टेंशन है और उस टेंशन में रशिया की तरफ चाइना है। इंडिया के रिलेशन पाकिस्तान से अच्छे नहीं है और चाइना पाकिस्तान की तरफ है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि दोनों के लिए चाइना, इंडिया और वॉशिंगटन, इंडिया और यूएसए के लिए, और दोनों के लिए रशिया और पाकिस्तान, इनकी अगर एंगल देखी जाए ना तो इंडिया और वॉशिंगटन की तरफ से चाइना के साथ में कोई अच्छे रिश्ते अभी जल्दी में बनेंगे दिखता नहीं है दूर दूर तक। तो ये एक तो चीज क्या सॉलिडारिटी, क्या कॉन्फिडेंस देती है कि टेंशन मत लो, चाइना से दोस्ती बनने के चांसेस दोनों कंट्रीज के अभी तक दूर दूर तक नहीं है, चाहे फिर वो पाकिस्तान एंगल से देख लो, रशियन एंगल से देख लो या किसी और एंगल से देख लो डायरेक्टली, ठीक है, US Russia, I mean US China और इंडिया चाइना। इसी तरीके से आप देखो कि G two A two deal, इसके बारे में इतनी ज्यादा अभी कोई बातचीत हो नहीं रही है क्योंकि बहुत हद तक चाइना की एक्टिविटीज ने इन G two that means US China relation को बिगाड़ दिया है और A two India China relations को बिगाड़ दिया है, ठीक है। अब सीधी बात आ रही है आगे की। आज इकोनॉमी, टेक्नोलॉजी, हर सेगमेंट में चाइना इंडिया और वॉशिंगटन के साथ में कंपटीशन में है। दूसरी तरफ सिक्योरिटी की बात करें, ऑकस, साउथ ऑकस जिसमें ऑस्ट्रेलिया, यूके, यूएस है, इसके अलावा साउथ कोरिया और जापान के साथ में यूएसए ने ट्राइलेटरल समिट ऑर्गेनाइज किया है। इसके अलावा पपुआ न्यू गिनिया के साथ में 500 मिलियन, मतलब पपुआ न्यू गिनिया के साथ में डिफेंस कॉपरेशन का एग्रीमेंट साइन किया है। किसने?
यूएसए ने ताइवान को 500 मिलियन डॉलर के आर्म सेल करने की बात की है। तो ये सारा क्या है, ये चाइना को कंटेन करने के लिए यूएसए का यूएसए के कदम। वहीं पर दूसरी तरफ India security point of view से जापानीज और फ्रेंच नेवल शिप्स को इंडिया अपने अंडमान आइलैंड्स की तरफ बुलाता है, मलक्का स्ट्रेट के पास में, जहां से चाइनीज वेसल्स गुजरते रहते हैं। ऑस्ट्रेलिया के साथ में हमारी एंगेजमेंट हाई लेवल पे चल रही है, वहां पर हम हमारी सिक्योरिटी सबमरीन्स डिप्लॉय कर रहे हैं, जो कि आज तक पहली बार हुआ है। फिलीपींस के साथ में हमारी एंगेजमेंट ऐसी चल रही है कि कैसे चाइना को कंटेन करें। साउथ चाइना सी के लिए इंडिया बार बार बोलता है कि 2016 में 2016 में जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की तरफ से जो ऑर्डर आए हैं उनको चाइना फॉलो करे। कहने का मतलब ये हुआ कि चाइना के साथ में अभी यूएस और इंडिया के रिश्ते जल्दी सुधरने वाले हैं, दूर दूर तक नहीं लग रहा है। बट ये जो डाउट है ना जी टू ए टू वाला, ये कहीं ना कहीं कंसर्निंग है। अब सवाल है कि क्या इसको इग्नोर करना चाहिए, एड्रेस करना चाहिए? तो हमेशा इसका आंसर रहेगा एड्रेस करो। एड्रेस का तरीका कि देखो एक प्रॉपर मैनर में आउटरीच होनी चाहिए यूएस और इंडिया के बीच में, कि कहीं पर भी कोई डाउट का अगर कोई एक डाउट का डीबी अगर शुरू हो रहा है ना, तो एक दूसरे को पहले इन्फॉर्म कर दो कि भैया टेंशन मत लेना, हमारी तरफ से कोई इस तरीके का अप्रोच नहीं है जिससे कि हम चाइना के साथ में हमारी रिलेशनशिप सुधार रहे हैं, तेरे साथ धोखा हो जाएगा, ऐसा नहीं है। एक प्रॉपर एंगेजमेंट, ट्रांसपेरेंट मैनर में एंगेजमेंट होनी चाहिए। साथ में पब्लिक मैसेजिंग को प्रमोट करो जिससे कि पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट, जो India US people to people contact है उसमें कॉन्फिडेंस बना रहे। इसके अलावा फोकस जो है वो ट्रेंड पे होना चाहिए, ना कि individual data point of view. That means अभी का सिनेरियो क्या है, सिनेरियो क्या कहता है, चाइना से क्या रिश्ते बनाने हैं, चाइना का क्या काम करने का तरीका है, हमें उस पर ध्यान देना चाहिए बजाय इसके कि चाइना इस पर्टिकुलर सेगमेंट में क्या कर रहा है। ठीक है, तो ओवरऑल अप्रोच होनी चाहिए। रही बात पास्ट की, प्रेजेंट की, इन सबको असेस करते हुए हमें हमारे रिलेशनशिप को कंटिन्यू करना होगा। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो नॉन चाइना सेगमेंट में इंडिया यूएस को अगर आगे चलना है तो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स तो करने होंगे। पास्ट में क्या किया उससे भी लर्न करो और आगे क्या चाहते हो उसके हिसाब से प्लान करो। तो ये था जी टू ए टू एक तरीके से एंजाइटी। तीन आर्टिकल्स आज डिस्कस करेंगे, बचे हुए बाद में देख लेंगे। ठीक है, थैंक यू वेरी मच और कंट्रीब्यूट करते रहो Gargi Classes को, मोटिवेशन मिलता है। थैंक यू और प्रमोट करो Gargi Classes को, शेयर करो। देखो वीडियोस तो आपको इसी तरीके से लेट ही मिल पाएंगे, कोशिश कर रहा हूँ मैं सेटलमेंट करने की जल्दी ही आपके लिए। अगर सारा सेटिंग सेट हो गया ना तो जो पहले चलता था ना अपना प्रोसेस, सुबह आपको मिल जाता था आठ नौ बजे के लगभग वीडियो, वो मिलने लग जाएगा, बट अभी नहीं मिल पाएगा, इसके लिए मैं पहले से सॉरी बोल चुका हूँ कई बार। ठीक है, थैंक यू.